नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे सचिवालय भर्ती के बारे में। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दूं कि यहाँ पे सचिवालय की तरफ से ऑफिशियल वैकेंसी निकल चुकी है, जिसमें आपके यहाँ पे विकास अधिकारी, लेखापाल, क्लर्क ग्रेड सेकंड और चपरासी के पदों पे बारह हज़ार चार सौ इक्यावन पदों पे वैकेंसी निकल चुकी है। ऑनलाइन आवेदन आप कर सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन के अलावा आपको बता दूं कि यहाँ पे पूरा डिटेल में फॉर्म कैसे फिल करना है, आपकी लास्ट डेट कब रहने वाली है, इसके लिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या मांगी गई है, कौन से डिपार्टमेंट में कितनी पोस्टें निकली, सारा डिटेल में बात करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के करते हैं वीडियो को स्टार्ट। दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे अधिसूचना के अंतर्गत आने वाले विभिन्न पदों के बारे में जान लेते हैं। जी हाँ दोस्तों, आपके यहाँ पे योजना विकास अधिकारी के पदों पे वैकेंसी निकल चुकी है। टोटल मिला के आपके तेईस सौ चौवालीस पोस्टें रहने वाली है। लेखापाल की आपकी यहाँ पे छत्तीस सौ छियासी पदों पे वैकेंसी निकली है। ये वैकेंसी आपकी ऑल इंडिया लेवल की रहने वाली है, सभी कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। क्लर्क ग्रेड सेकंड के पदों पे आपकी चौंतीस सौ इक्कीस पदों पे वैकेंसी निकली है और चपरासी की आपकी सत्ताईस सौ चौवन पदों पे वैकेंसी के आवेदन मांगे जा रहे हैं। दोस्तों पूरा डिटेल में आपको आवेदन भी करके बताने वाले हैं। इसके अलावा दोस्तों आगे हम बात करने वाले हैं आपके यहाँ पे शैक्षणिक योग्यता क्या रहेगी। तो योजना विकास अधिकारी की पोस्ट के लिए ग्रेजुएशन मांगी गई है, वहीं लेखापाल की पोस्ट के लिए भी ग्रेजुएशन होना ज़रूरी है। क्लर्क ग्रेड सेकंड की पोस्ट के लिए ट्वेल्थ पास आपके यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगी गई है और चपरासी की पोस्ट के लिए दसवीं पास कैंडिडेट्स आवेदन कर सकते हैं। वैकेंसी की जो आयु सीमा रखी गई है मिनिमम आपकी अठारह साल होनी ज़रूरी है और मैक्सिमम चालीस साल तक के कैंडिडेट्स आवेदन कर सकते हैं। ये आपका एज लिमिट का क्राइटेरिया रहने वाला है। इसमें ओबीसी कैंडिडेट्स को अधिकतम तीन साल तक की छूट मिलेगी, वहीं एससी एसटी कैंडिडेट्स को पाँच साल तक की और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स को दस साल तक की छूट दी जाएगी। आवेदन कैसे करना है इसके लिए आपको बता दूं कि जो इच्छुक और पात्र उम्मीदवार है ऑनलाइन आवेदन करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे एक लिंक प्रोवाइड करवाऊंगा ऑनलाइन आवेदन करने का, वहाँ पर जाकर के डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हैं। जो आपके आवेदन की जो अंतिम तिथि रहने वाली है सोलह फरवरी आपकी यहाँ पे लास्ट डेट रहेगी। सोलह फरवरी से पहले पहले सभी कैंडिडेट्स अप्लाई कर लीजिएगा। दोस्तों इसके बाद में हम बात कर लेते हैं विभिन्न पदों के लिए वेतनमान की। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दूं कि यहाँ पे योजना विकास अधिकारी की पोस्ट के लिए पैंतीस हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ आपको सैलरी दी जाएगी। वहीं लेखापाल की पोस्ट के लिए चौंतीस हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ आपकी सैलरी रहेगी। क्लर्क ग्रेड सेकंड की पोस्ट के लिए छब्बीस अट्ठाईस हज़ार छः सौ रुपये और चपरासी की पोस्ट के लिए उन्नीस हज़ार दो सौ रुपये पर मंथ आपकी सैलरी रहने वाली है। ये आपका बेसिक पे रहेगा, भत्ते आपको अलग से दिए जाएंगे। ये आपकी दोस्तों यहाँ पे सैलरी हो गई। तो दोस्तों काफ़ी अच्छी वैकेंसी है, आवेदन ज़रूर कीजिएगा। अब आपको पूरा डिटेल में अप्लाई भी करके बता देता हूँ। दोस्तों आपको सबसे पहले ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना है, अपना नाम, डेट ऑफ बर्थ और आपको यहाँ पे जो भी जो डिटेल्स मांगी जाती है सबसे पहले उसके थ्रू आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करना है। इसके लिए दोस्तों आपको यहाँ पे कैंडिडेट का नाम फिल करना पड़ेगा, जो भी आपका यहाँ पे नाम है यहाँ पे फिल आपका नाम कर सकते हैं।
इसके अलावा दोस्तों बाद में आपको यहाँ पे अपना नाम कंफर्म करना है। इसके बाद में आपको यहाँ पे वैलिड ईमेल एड्रेस डालना पड़ेगा, अपना जेंडर सेलेक्ट करना पड़ेगा, मेल और फीमेल हो। इसके अलावा मिनिमम एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपको सेलेक्ट करनी पड़ेगी। ट्वेल्थ पास यहाँ पे मैं आपको जो एलडीसी की पोस्ट है उसके लिए आपको बता रहा हूँ, क्लर्क की पोस्ट के लिए यहाँ पे अगर आप ट्वेल्थ पास है तो यहाँ पे आप अप्लाई कर दीजिएगा। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे ये वैकेंसी की जॉब लोकेशन आपकी बिहार रहेगी। ऐसे ही ऑल इंडिया लेवल पे जगह जगह पे आपकी वैकेंसी निकली है, पूरा डिटेल में आपको सभी के लिंक प्रोवाइड करवा दूंगा मैं। इसके अलावा दोस्तों सारी डिटेल आपको फिल करनी है, एक एक जो भी चीज़ें आपसे मांगी गई है। कैटेगरी आप सेलेक्ट कर लीजिएगा, डेट ऑफ बर्थ, इसके अलावा आपकी एज कितनी है, मोबाइल नंबर आपको फिल करके आपको रजिस्टर करना है। रजिस्ट्रेशन करने के बाद में आपके मोबाइल पे ओटीपी आएगा और यहाँ पे लॉगिन करने का जो आईडी और पासवर्ड है वो आएगा, तो उसके थ्रू आपको वापस से लॉगिन करना है। फिर डिटेल में आपको फॉर्म फिल करना पड़ेगा, ये पूरा प्रोसेस आपको करना पड़ेगा। तो दोस्तों आवेदन ज़रूर कर लीजिएगा, आपकी लास्ट डेट भी बहुत पास में आने वाली है। तो अब मिलेंगे आप नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।